Hello friends, welcome to my channel maths with Sakshi. So friends, आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं BCA फोर्थ सेमेस्टर का सिलेबस। यहाँ पर हम मैथमेटिक्स भी कवर करेंगे और ऑपरेशनल रिसर्च भी। सो, चलिए हम मैथमेटिक्स की बात करते हैं। तो मैथमेटिक्स में हमारा फर्स्ट चैप्टर है complex number and their geometrical representation. तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर की। तो a number of the form x plus I y where i is equals to root minus 1 and x and y are both real number is called a complex number. तो एक ऐसा नंबर जिसको हम x plus I y form में लिख सके उसको हम क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर। जहाँ पर i की वैल्यू क्या होती है, रूट माइनस वन। देखिए कोई भी नंबर जो x plus I y form में लिखा जा सकता है वो कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, जहाँ पर x और y दोनों क्या होंगे, रियल नंबर्स होंगे। यहाँ पर जो हमारा x है उसको हम बोल देंगे रियल पार्ट है किसका, z का। रियल पार्ट किसका है, z का। और y को हम क्या बोलेंगे, इमेजिनरी पार्ट है z का। एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मैंने टू लिया है, टू को हम कैसे लिख सकते हैं, two plus I into zero से। तो देखिए टू भी एक रियल नंबर है, ज़ीरो भी एक रियल नंबर है, और हम इसको x plus I y form में लिख भी पा रहे हैं। तो हम कह सकते हैं टू हमारा क्या हो गया, एक कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया है। इसी तरह अगर मैं कोई एक नंबर ले लूँ टू प्लस थ्री आई, तो देखिए ये x plus I y form में है ना, और टू भी क्या है, एक रियल नंबर होता है, थ्री भी एक रियल नंबर होता है, तो हम कह सकते हैं टू प्लस थ्री आई क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। यहाँ पर जो मेरा ये टू है ये क्या कहलाएगा, real part of Z, Z की क्या हो जाएगा, रियल पार्ट। और जिसके साथ भी आई लग जाए, जिस नंबर के साथ भी, जैसे यहाँ पर थ्री के साथ आई लगा हुआ है तो थ्री मेरा क्या कहलाएगा, इमेजिनरी पार्ट कहलाएगा जेड का। मतलब अगर जिस नंबर के साथ आई लग गया ना वो हमारा क्या हो जाएगा, इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा, और जिसके साथ आई नहीं होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, रियल पार्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो आई है इसको हम बोलते हैं आयोटा, इसको बोलते हैं आयोटा, और इसकी वैल्यू होती है रूट माइनस वन। देखिए तो आई की वैल्यू क्या हो गई है, रूट माइनस वन। तो अगर आई स्क्वायर की वैल्यू पूछे, आई स्क्वायर यानी कि अगर इधर का स्क्वायर कराए तो इधर का भी तो स्क्वायर करेंगे, रूट माइनस वन का स्क्वायर, तो आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अंडर रूट से स्क्वायर जाकर क्या बचता है, माइनस के वन बच गया। तो आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस के वन। अगर पूछ रहे हैं आई क्यूब की वैल्यू, तो देखिए इसमें आई की मल्टीप्लाई हुई है तो इधर भी आई की मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो आई क्यूब की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस के आई। अगर आई फोर की बात करें, एक और फोर, एक और आई की मल्टीप्लाई हो गई है तो आई फोर कितना हो जाएगा, इधर भी आई की मल्टीप्लाई करेंगे तो आई स्क्वायर हो जाएगा। तो आई फोर किसके इक्वल आ गया, देखिए आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, माइनस के वन है ना, तो माइनस माइनस प्लस वन।
सो ये सब वैल्यूज़ आपको याद रखनी है कि आई की वैल्यू रूट माइनस वन होती है, आई स्क्वायर की माइनस वन होती है, आई क्यूब माइनस आई होता है एंड आई फोर हमारा क्या होता है वन। एक बार और थोड़ा सा हम डिटेल में समझते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर को। तो हमने बताया कि कोई भी नंबर जो x plus I y form में होता है उसको हम कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने बताया कि x क्या है, रियल पार्ट है z का, और y क्या है, इमेजिनरी पार्ट है z का। तो एक बात आप हमेशा याद रखिएगा, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली रियल कब कहा जाएगा? किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को हम प्योरली रियल कब कहेंगे? भाई जब उसका इमेजिनरी पार्ट क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। इमेजिनरी पार्ट क्या हो जाना चाहिए, ज़ीरो हो जाना चाहिए। तो देखिए अगर मेरे पास, मैंने अगर एक एग्जांपल ले लिया z is equals to two plus three i, अगर यहाँ पर ये मेरा i के साथ जो कुछ भी है वो ज़ीरो हो जाए, सपोज करो टू प्लस ज़ीरो आई आ जाए, तो अब देखिए i वाला पार्ट मेरा क्या हो गया, ज़ीरो हो गया है, तो टू मेरा क्या कहलाता है, प्योरली रियल नंबर। क्या कहलाएगा, प्योरली रियल नंबर। तो याद तो याद रखिएगा जब भी इमेजिनरी पार्ट ज़ीरो हो जाए तो हमारा नंबर क्या कहलाता है, प्योरली रियल। अब इसी तरह कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली इमेजिनरी कब कहलाएगा, प्योरली इमेजिनरी कब कहलाएगा, जब उसका रियल पार्ट ज़ीरो हो जाए। क्या हो जाए, रियल पार्ट ज़ीरो हो जाए। जब ऐसे टाइप्स आ जाए ज़ीरो प्लस थ्री आई, यहाँ पर आप देखिए सिर्फ आई वाला है ना, यानी इमेजिनरी पार्ट एग्जिस्ट कर रहा है और रियल पार्ट हो गया हमारा ज़ीरो, तो हम कह सकते हैं ये हमारा क्या होगा, प्योरली इमेजिनरी होगा। तो प्योरली इमेजिनरी की कंडीशन क्या हो गई, रियल पार्ट ज़ीरो होना चाहिए, एंड प्योरली रियल होने की कंडीशन क्या हो गई है, इमेजिनरी पार्ट क्या हो जाना चाहिए, ज़ीरो हो जाना चाहिए। तो चलिए बात कर लेते हैं एडिशन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर की। अगर हमें दो कॉम्प्लेक्स नंबर दे दिए जाएं, जैसे z1 हमें दे दिया गया x one plus I y one और z2 हमें दे दिया गया x two plus I y two, और हमसे इन दोनों का क्या करा दे, एडिशन करने के लिए कहा जाए, यानी कि z one plus z two की वैल्यू पूछी जाए, यानी कि z1 का मतलब क्या है x one plus I one and z two का मतलब क्या है x two plus I y two. तो अब इनका एडिशन कैसे करेंगे, देखिए जो हमारे रियल नंबर्स हैं ना, जो हमारे रियल पार्ट्स हैं, हम उनको एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं और जो हमारे इमेजिनरी पार्ट्स हैं उनको एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं। तो रियल पार्ट्स कौन कौन है यहाँ पर, x one and x two, तो हम ऐसे लिख सकते हैं x one plus x two plus I, imaginary parts कौन कौन है, y one plus y two.
एक एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज कीजिए मुझे z1 दे दिया गया है टू प्लस थ्री आई और z2 हमें दिया गया है फाइव प्लस टू आई और हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, z1 प्लस z2 की। तो क्या करेंगे, दोनों के रियल पार्ट्स एक साथ ऐड कर देते हैं, यानी कि टू प्लस फाइव सेवन हो जाएगा, plus I imaginary parts add कर देते हैं थ्री एंड टू फाइव, तो एडिशन क्या हो जाएगा सेवन प्लस फाइव आई। इसी तरह देख लेते हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ Complex number. इस बार हमें क्या करनी है, मल्टीप्लाई करनी है। अगर हमें z1 दिया गया है x one plus I y one and z two हमें दिया गया है x two plus I y two, so z one into z two क्या हो जाएगा, x one plus I y one into में x two plus I y two. देखिए नॉर्मल मल्टीप्लाई करने वाले हम पहले एक्स वन की एक्स टू में एंड आई वाई टू में करेंगे, तो x one x two plus x one I y two plus, अब आई वाई वन की एक्स टू में करेंगे तो I y one x two, और अब इसकी इसमें करेंगे तो क्या आएगा I square y one y two. देखिए x one x two as it is है, ये x one I y two है, यहाँ पर हो गए हमारे आई वाई वन एक्स टू, और अभी हमने पढ़ा था ना आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है माइनस के वन, तो ये कितने हो जाएंगे माइनस के वाई वन वाई टू। देखिए फिर से सबके बीच में एडिशन आ गया ना, तो एडिशन आने पर क्या करना है, सारे रियल पार्ट्स एक जगह इकट्ठे कर लेने हैं और इमेजिनरी पार्ट्स एक जगह। तो रियल पार्ट्स कौन कौन है जिसमें आई नहीं है, तो आई हमारा इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है, तो इनको एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं, यानी x one x two minus y one y two plus, अब इमेजिनरी पार्ट्स लिख लेते हैं I x one y two plus y one x two. So ये हो जाएगी क्या हमारी मल्टीप्लाई, अ, दो complex number z one and z two की। इसको एक एग्जाम्पल से देख लेते हैं, यही वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं। क्या z one is equals to two plus three I and z two है हमारे पास फाइव प्लस टू आई, और हमें वैल्यू निकालनी है z one into z two की। तो देखिए क्या करेंगे, एक्स वन की एक्स टू में मल्टीप्लाई यानी टू फाइव जो हो गए हैं टेन, माइनस वाई वन की वाई टू में मल्टीप्लाई यानी थ्री टू जा six plus I x one y two यानी कि टू की किस में होनी है टू में four plus y one x two यानी कि थ्री की किस में होनी है फाइव में यानी फिफ्टीन। तो कुल मिलाकर आंसर कितना आ जाएगा, टेन में से सिक्स जाकर हमें मिल जाएंगे फोर प्लस फिफ्टीन और फोर हो जाएंगे नाइनटीन आई। तो ये आ गया हमारा z one into z two. So friends आज की इस वीडियो में हमने सीखा है कि Complex number क्या होता है, एडिशन ऑफ Complex number के बारे में and multiplication of complex number. So अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए।